हेलो फ्रेंड्स, तो आज की हमारी स्टोरी एक ऐसे रैबिट के बारे में है, जो अपनी मॉम को आफ्टर लाइफ से वापस लाना चाता है, लेकिन क्या वो नेचर के खिलाफ जा पाएगा, तो चलिए देखते हैं उसके अद्बुत से सफर को. तो मुवी की शुरू में हम जोन और उसकी फैमिली को देखते हैं, जो अपने नए घर में शिफ्ट कर रहे हैं, उनकी छोटी सी फैमिली बहुत ही हसी खुशी से रहती है, लेकिन फिर एक दिन उसकी मॉम के तब्यात अचानक से खराब हो गई, उस रात एक पोड़ल से निकल कर फैदर किंग बहार आता है, जो दिखने में किसी बड़े से बर्ट जैसा है, और जोन देखता है कि वो उसकी मा को आफ्टर लाइफ में ले गया है, छोटा होने के कारण उसे कुछ समझ नहीं आता, और उसके डैड रात और रात उसे घर से दूर ले जाते हैं, आगे का स समझाते हैं कि ऐसा करना impossible है, और तुम्हारे लेटर्स लिखने का भी कोई फाइदा नहीं है, जोन को ये सुनकर बहुत दुख होता है, लेकिन वो अपने डैड की बात मानने को बिलकुल तयार नहीं था, और अपनी मॉम के लिए एक नया लेटर लिखने लगता है, वो उन बिल उसके डैड को बताता है कि फैदर केंग पानी से बहुत डरता है, और चुकने के लिए समुद्र से बढ़िया जगा कोई नहीं है, लेकिन जोन उन्हें इग्नौर करके बोटल को पानी में फैंक देता है, और हम देखते हैं कि वो अचानक से समुद्र की गहराईयों मे चली गई है, अगली सुबा वो अपनी बोट की मरमत करने लगते हैं, और पता चलता है कि उनके नट बोल्स खतम होने वाले हैं, उसके डैड पास ही की एक सीटी में जाने लगते हैं, और जोन को वोन करते हैं कि तुमें अंचान लोगों से दूर रहना होगा, और जब तक म उससे अपनी मॉम को कॉंटेक करने के कोशिश कर सके, लेकिन तब ही उसे रेडियो पर बिल का मैसेज मिलता है, जो बताता है कि फैदर किंग उस तक पहुच चुका है, और उसे इस वक मदद की जरूरत है, जोन ये सुनकर एकसाइटीड हो जाता है, क्योंकि वो खुद भी फैदर किंग से मिलना चाता था, और अपने डैड के लिए मैसेज छोड़कर, वो अकेले ही बिल की मदद करने निकल पड़ता है, जल्दी ही वो उसके आईलेंड तक पहुच जाता है, और देखता है कि कुछ ग्रीन क्रीचर्स उसे पकड़ने की कोशिश कर रहे हैं, बिल क और वो बहुत ही खतानाक जगा है, लेकिन जोन उसकी एक नहीं सुनता, और बाहर जाकर एक फ्लेयर गंड छोड़ देता है, तब ही हम वहाँ फैदर किंग को आते वे देखते हैं, और जोन इंजन रूम में जाकर बोर्ट को रोक देता है, यहाँ उसे फैदर किंग की आव अपनी टिकेट दिखाता है, और कहता है कि मैं वहाँ जाने के लिए बिल्कुल तयार नहीं हूँ, लेकिन अब कुछ नहीं हो सकता, तब ही कुछ सोचकर वो अपनी टिकेट जोन को दे देता है, और कहता है कि इससे तुम फैदर किंग की दुनिया में जा सकते हो, और अचानक से डूबना शुरू हो गई है, बोटल के तरह वो बोट भी पानी की गहराईयों में जाने लगती है, और जोन के कैबिन में पानी भर जाता है, वो तैर कर वहाँ से निकलने की कोशिश करता है, लेकिन देखता है कि उसकी फैमली फोटो वहीं बोट में रह गई है, फिर जैसे ही वो उसे वापस लेने जाता है, एक मैजिकल फोर्स उसे और उसकी बोट को गायब कर देती है, आगे हम उसे बोट के साथ आसमान से गिरते हुए देखते हैं, और वो फोक बैक नाम की एक मिस्टिक जगा पहुचता है, तब ही दूर उसे एक शिप नजर आती ह और वो देखता है कि काफी सारे रैबिट्स वहाँ लाइन लगाए खड़े हैं, और एक फ्रोग कैप्टन उनकी टिकेट्स चेक कर रहा है, जोन भी उसे अपनी टिकेट दिखाता है, लेकिन कैप्टन कहता है कि तुम किसी और की टिकेट पर वहाँ नहीं जा सकते, और ये ह सारे टिकेट्स को एक बर्नर में डाल रहा है, और उसे निकले अनरजी शिप को पावर देने लगती है, फिर वो लोग अपनी जर्नी पर आगे निकल जाते हैं, और थोड़ी ही दिर में जोन को वो किंग्डम नजर आने लगता है, जहां एक जैसे हजारों घर बने हुए है वो समझ जाता है कि मेरी मौम भी इनी में से किसी एक में हैं, लेकिन तब ही वो कैप्टन उसे देख लेता है, और जोन उसे बचकर भागने लगता है, शिप से निकल कर वो एक स्टैचू तक आता है, लेकिन देखता है कि फैदर किंग वहाँ पहुचा है, वो जोन को उठा में नहीं होना चाहिए, वो कैप्टन पर भी बहुत नाराज होता है कि उसे रैबिट्स को चेक करके लाना चाहिए था, और तब ही वो देखता है कि जोन भागकर सिटी में जा रहा है, वो अपने मीनियन्स को उसे पकड़ने भेजता है, और वो सब जोन को उठा कर वापस जोन अपनी मॉम से मिलने को कहता है, लेकिन फैदर किंग बताता है कि हम मोरा के रूल्स के खिलाफ नहीं जा सकते, और अगर उसे पता चल गया, तो वो इस जगा को परबाद कर देगी, तब जोन उनकी बोस मोरा से मिलने को कहता है, वरना वो यहां से कभी वापस नहीं जा जाता है कि ये सारी सिटी बिलने ही बनाई है, लेकिन फो इनका ध्यान रखने से मना कर रहा है, और इसलिए मैं उसे यहां लाना चाहता हूँ, फिर जल्दी ही वो स्टैंपल तक पहुँच जाते हैं, जहां बीच ओ बीच एक टरनल बनी हुई है, और उससे होते वे वो एक पूल के पास जाते हैं, पता चलता है कि मोरा इसी के अंदर रहती है, और फैदर किंग को वो टिकट्स भी यही से मिलती है, जिस पर यहां आने वाले का नाम लिखा होता है, फिर जोन के कहने पर वो मोरा से कॉंटेक करने लगता है, और यहां पूल में जापने के चकर में, जोन उसके अंदर गिर जाता है, वहां उसे बड़े बड़े टेंटेकल्स नजर आते हैं, और इससे पहले कि वो कुछ समझ पाए, फैदर किंग उसे पकड़कर बाहर निकाल लेता है, और हम देखते हैं कि पानी चूते ही उसके हाथ जलने लगे हैं, वो जोन पर बहुत न दल जाता है, आगे हम देखते हैं कि कैप्टन जोन को वापस फोक बैंक में ले आया है, और तबी फैदर किंग भी वहां बिलकु लेकर आता है, वो बिलकु पताता है कि ये सब तुम्हारी गल्दी के कारण हुआ है, और बिना टिकट के जोन को वहां नहीं जाना चाहिए जोन को ये सुनकर बहुत गुस्सा आता है, और वो कहता है कि मैं तुम्हारी मोरा में बिलकु बिलीव नहीं करता, और वो मुझे मेरी मां से मिलने से नहीं रोक सकती, फैदर किंग भी समझ जाता है कि इस से बात करना एक तम बेकार है, और वो लोग उसे वहीं छोड़कर वापस चले जाते हैं, जोन उदास होकर रोने लगता है, और तब ही उसे वही बोटल दिखाई देती है, जिसमें उसने अपनी मॉम को मैसिज लिखा था, वो उसे पकड़ कर उसके साथ तैरने लगता है, और देखता है कि बोटल उसे एक आईलेंड तक ले आई है, तब ही किसी के आने के आवाज सुनकर वो छुप जाता है, लेकिन पता चलता है कि ये तो उसकी मॉम ही है, जो यहाँ उसका मैसिज रिसीब करने आई है, वो भी जोन को यहाँ देखकर हैरान रह जाती है, और उसे लगता है कि कहीं उसे कुछ हो ना गया हो, लेकिन जोन उसे बतात कि ऐसी कोई बात नहीं है और वो तो यहां किसी और की टिकट पर आया है वो उन्हें अपनी पूरी स्टोरी सुनाता है और कहता है कि मैं यहां आपको वापस लेने आया हूँ फिर वो उसके घर की और जाने लगते हैं और उसकी मोम बताती है कि पहले तो मैं भी बहुत उदास ती लेकिन फिर एक दिन मुझे तुमारा मैसेज रिसीब हुआ और उससे मेरी हैपी मैमरीस मेरे पास वापस आ गई वो जोन को उसके भेजेवे मैसेज दिखाती है जिससे उसने एक आर्ट पीस बनाया है और जोन भी ये देखकर खुश हो जाता है आगे वो अपनी मॉम को बताता है कि डैट फेदर किंग से बहुत डरते हैं कि कहीं वो मुझे भी अपने साथ ना ले जाए और इसी वज़ा से हमें समूंदर में रहना पड़ता है तब उसकी मॉम उसे समझाती है कि फैदर किंग तो बस अपना काम कर रहा है और वो तब तक किसी को नहीं ले जाता जब तक कि उसका टाइम ना आ जाए शाम को वो एक दूसरे के साथ बहुत अच्छा टाइम स्पेंड करते है और फिर जल्दी ही जॉन सोने चला जाता है सुबह वो घर के बाहर कुछ मीनियन्स को देखते हैं और उसकी मॉम डर के मारे उसे छुपा लेती है तभी वो देखते हैं कि बिल वहाँ उनकी मदद करने आया है और उने बताता है कि अब डरने के कोई जरूरत नहीं है कियोंकि मैंने उस फएदर किंग को कैद कर लिया है और उसकी जगाव मैं यहाँ का बोस बन गया हूँ इसके लिए वो जोन का थैंक्स बोलता है और कहता है कि तुमारी तरह मैंने भी मोरा पर बिलीव करना बंद कर दिया है उसकी मॉम को ये सब कुछ ठीक नहीं लगता लेकिन बिल उसे बताता है कि चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि जल्दी ही ये दुनिया बदलने वाली है फिर वो मोरा के टेंपल में आते हैं जहां बिल ने फैदर किंग को कैद किया हुआ है और वो गुस्से में उसे बहुत टोर्चर करता है वो जोन को बताता है कि जल्दी ही मैं एक पार्टी देने वाला हूँ ताकि यहां की boring life को interesting बना सकूँ और जोन भी यह सुनकर बहुत excited होता है उसकी mom को लगता है कि इससे kingdom का balance बिगर जाएगा लेकिन बिल उसकी एक नहीं सुनता और पूल में से धेर सारी tickets निकाल कर लाता है फिर वोन tickets को बाहर की दुनिया में कुछ rabbits को देता है ताकि उन्हें kingdom में party करने के लिए बुला सके और जल्दी ही वो सब वहाना शुरू हो जाते है कैप्टन को भी यह सब थोड़ा अजीब लगता है लेकिन जोन उसे बताता है कि बिल ने यहां के रूस चेंज कर दिये हैं लेकिन वो यह नहीं जानते थे कि इस से मोरा इरिटेट होने लगी है आगे हम उने अपनी party करते वे देखते हैं जहां बिल जोन से stage पर आने को कहता है और पता चलता है कि वो उसके डैट को भी यहीं ले आया है उसके डैट को भी कुछ समझ नहीं आता लेकिन वो एक बार फिर अपनी family से मिलकर बहुत खुश होते हैं जोन उन्हें भी अपने साथ घर ले आता है और दिखाता है कि उसके सारे लेटर्स मॉम तक पहुँच गए थे और अब उनकी family फिर से complete हो गई है अगली सुबा वो घर में पानी भरावा देखते हैं और मॉम समझ जाती है कि ज़रूर यहां कुछ गड़बड होने वाली है भागते वे वो तीनों बिल के पास आते हैं जिसके यहां rabbits की line लगी हुई है और पता चलता है कि वो सब अपने family members को भी बुलाना चाते हैं जोन उसे बाहर चल रही problems के बारे में बताता है लेकिन बिल कहता है कि यहां ऐसा कुछ नहीं है और देखो यह rabbits कितने खुश है तब mom उसे समझाती है कि तुम इन warnings को ignore नहीं कर सकते और बिल को उसके बात माननी पड़ती है तब ही इन तीनों को पूल से कुछ हवास सुनाई देती है और वो वहाँ नीचे चेक करने जाते हैं वहाँ वो फैदर किंग को कैस से अजाद कर देते हैं और वो उने बताता है कि बिल ने नेचर के बैलेंस को बिगार दिया है और अब मुरा किसी को नहीं छोड़ेगी वो उने तुरन बिल के पास जाने को बोलता है क्योंकि वही है जो उने उनकी दुनिया में वापस ले जा सकता है फिर वो उने अपने एक मीनियन देता है और खहता है कि जरूरत पढ़ने पर ये तुमारी मदद कर सकता है और जोन और उसकी फैमिली उसे लेकर निकल जाते है तब ही फैदर किंग बिल को वहाँ देखता है और खहता है कि तुमने सब कुछ बरबाद कर दिया है और इससे मोरा बहुत नाराज है बिल को लगता है कि ये सब जोन के बिना टिकट आने के कारण हुआ है और इसे ठीक करने के लिए वो मोरा से एक ओर टिकट निकाल लेता है ताकि उसे जोन को देकर सब कुछ शांद कर सके फैदर किंग को या आइडिया बिल्कुल पसंद नहीं आता और उसे रोकने के चक्कर में वो पूल में जा गिरता है जिससे उसकी बोडी वैपुराइज हो जाती है तभी पूल से एक टैंटेकल बाहर आता है लेकिन इससे पहले कि वो बिल से टिकट को छीन पाए बिल उस टैंपल से बाहर निकल जाता है पता चलता है कि मोरा किंग्डम को नश्ट करने लगी है और जोन और उसकी फैमली बचते हुए कैप्टन के पास आ जाते है ताकि जल्दी से किंग्डम से बाहर निकल सके मोरा उन्हें रोकने की कोशिश करती है लेकिन कैप्टन किसी तरह शिप को उससे दूर ले जाता है तब ही वो देखते हैं कि बिल बोट लेकर भाग रहा है और जोन कैप्टन से उसका पीछा करने को कहता है आगे उन्हें बिल का वो सीक्रेट रास्ता नजर आता है लेकिन तब ही मोरा उन्हें तक पहुँच जाती है और शिप के सासाथ बिल को भी पकड़ लेती है बिल किसी तरह बचकर उस टावर पर चड़ने लगता है लेकिन मोरा उसे ऐसा नहीं करने देती और इधर जोन और उसकी फैमिली भी बचते वे टावर तक पहुँच जाती है जोन अपनी मॉम से उपर आने को कहता है लेकिन वो देखती है कि टावर को छूते ही उसका हाद जलने लगा है वो समझ जाती है कि मैं इस दुनिया से नहीं निकल सकती और इससे पहले कि देर हो जाए वो जोन और उसके डैट को उपर जाने को बोलती है उसके डैड भी ये बास समझ जाते हैं लेकिन तभी वो देखते हैं कि मोरा ने उस टावर को तोड़ दिया है और बिल भी नीचे पानी में गिर गया है फिर मोरा एक टिकट को उठा कर अपने टेंटेकल पर लगाती है और जोन समझ जाता है कि वो यहां अपनी टिकट सी लेने आई है वो टेंटेकल से होता हुआ किसी तरह उस शिप में जाता है जहां बर्नन में धेर सारी टिकट रखी हुई है और उने निकालकर वापस मोरा को दे देता है इससे मोरा शान्त होने लगती है लेकिन बिल का पीछा भी भी नहीं छोड़ती जोन उसकी मदद करने जाता है और उससे वो आगरी टिकट लेकर टेंटेकल्स के होल को बंद कर देता है मोरा बिल को छोड़कर वापस अंडरग्राउंड चली जाती है और जोन उसे बचाकर उपर ले आता है वो सब सोचते हैं कि अब भला हम उपर कैसे जाएंगे और तब ही वो मीनियन उन्हें कुछ इशारा करता है जोन उसकी बास समझ जाता है और वो देखते हैं कि हवा भरते ही वो फैदर किंग में बदल गया है वो बताता है कि मोरा से मेरी बात हो गई है और हमें उन सबी रैबिट्स को वापस बेजना होगा जिने यहां नहीं होना चाहिए वो उन्हें लकड़ी के टुकड़े कठा करने को कहता है और हम देखते हैं कि कैप्टन भी उन पार्टी रैबिट्स को वापस ले आया है और कहता है कि वापस जाकर वो उन्हें और लैटर्स बेजेगा इतने दिन समुंद में रहने के बाद फाइनली वो दोनों वापस जमीन के और चले जाते हैं जहां जोन अपनी मॉम को एक निया लैटर लिखता है और इस बार उसके डैट भी उसका पूरा साथ देते हैं एंड सीन में हम देखते हैं कि वो अपने पुराने घर में वापस जा रहे हैं और इसी के साथ हमारी ये मूवी खत्म हो जाती है तो दोस्तों अगर आपको ये मूवी पसंद आई हो तो प्लीज हमें लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूले थैंक यू